जेल में भैंस को नहलाने से लेकर झाड़ू लगाने तक सारे काम करेगा atiq Ahmed, मिलेगी इतनी दिहाड़ी। गुजरात से साबरमती सेंट्रल जेल में उम्र कैद की सजा काट रहे माफिया atiq Ahmed के काम तय कर दिए गए हैं। उसे जेल में भैंस को नहलाने, उसे चारा खिलाने, झाड़ू लगाने, मवेशियों का ख्याल रखने के साथ साथ अन्य कई काम सौंपे गए। इसके अलावा उसे जेल में ही खेती का काम भी करना होगा। इन कामों के लिए उसे दिहाड़ी के तौर पर पच्चीस रुपए रोज के मिलेंगे। दरअसल atiq Ahmed को अकुशल कारीगरों की कैटेगरी में रखा गया है। अगर उसे कुशल कारीगरों की कैटेगरी में रखा जाता तो उसे दिन के चालीस रुपए दिहाड़ी के तौर पर मिला करते। कैदी नंबर सत्रह हजार बावन atiq Ahmed उमेश पाल हत्याकांड में साबरमती जेल में उम्र कैद की सजा काट रहा है। जेल के बैंक में अतीक का खाता खोल दिया गया है। उसे मिलने वाली दिहाड़ी उसी खाते में जमा होगी। अतीक को जेल में रहने के लिए दो जोड़ी कपड़े दिए गए हैं। इन कपड़ों में सफेद रंग का कुर्ता पैजामा, टोपी और गमछा को शामिल किया गया है। कभी अय्याशी भरा जीवन जीने वाला माफिया atiq Ahmed इन दिनों जेल की रोटी खा रहा है। उसे जेल में खाने के तौर पर रोटी, दाल और चावल दिया जा रहा है। उसके बैरक को बदल दिया गया है और अब उसे सजा पा चुके कैदियों के बैरक में भेज दिया गया है। उमेश पाल हत्याकांड में सुनवाई के लिए उसे साबरमती जेल से उत्तर प्रदेश के प्रयागराज की एम पी एम एल ए court ले जाया गया। इसके बाद कोर्ट ने atiq Ahmed वकील खान सौलत हनीफ व उसके करीबी दिनेश पासी को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। हालांकि इस मामले में सात लोगों को बरी कर दिया गया। अब atiq Ahmed जेल में पूरी जिंदगी सजा भुगतेगा।